दोस्तों हाईकोर्ट एलडीसी में Rajasthan gk के अति महत्वपूर्ण क्वेश्चनों की क्लास टेन लेकर हम आ चुके हैं, जिसमें हम कोशिश करेंगे हंड्रेड में से हंड्रेड मार्क्स इस क्लासेस के थ्रू ले सके। तो दोस्तों, हम क्या डिस्कस कर रहे थे? राजस्थान की सिंचाई परियोजनाएँ। तो राजस्थान की सिंचाई परियोजना में सिंचाई के संसाधन देखे थे। फिर संसाधन देखने के बाद हमने इन परियोजनाओं को तीन वर्गीकरण किया था, फिर तीन श्रेणी में बांटा था, वृहद श्रेणी, मध्यम श्रेणी और लघु श्रेणी। तो राजस्थान की वृहद जो श्रेणी सिंचाई परियोजना थी उसमें हमने गंग नहर, राजीव गांधी सिद्धमुख नहर परियोजना और इंदिरा गांधी नहर परियोजना देख ली थी। तो दोस्तों हम अब देखेंगे नर्मदा नहर परियोजना। तो आज नर्मदा नहर परियोजना को हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है। हाँ, तो शुरू करते हैं नर्मदा नहर परियोजना। दोस्तों, नर्मदा नहर परियोजना राजस्थान की पहली फव्वारा पद्धति, बूंद बूंद सिंचाई पद्धति, शुष्क कृषि पद्धति, इजरायली टपकन ट्रिपल पद्धति पर आधारित है। दोस्तों, यानी कि जो ये नर्मदा नहर पद्धति है या परियोजना है, इसमें किस पद्धति का यूज़ किया गया है? फव्वारा पद्धति, और वो भी पहली बार, ठीक है। बूंद बूंद सिंचाई पद्धति भी इसी को कहते हैं, शुष्क कृषि पद्धति भी इसी का नाम है, इजरायली पद्धति, टपकन पद्धति, ट्रिपल पद्धति आदि पर आधारित कौन सी परियोजना है? नर्मदा नहर परियोजना। दोस्तों, इसका कमांड क्षेत्र कितना है? इसका कमांड क्षेत्र है दो सौ छियालीस लाख हेक्टेयर, यानी कि इसके कमांड क्षेत्र की बात की जाए तो दो पॉइंट छियालीस लाख हेक्टेयर है। और ये देख लेते हैं कहाँ से कहाँ ये होती है। तो दोस्तों, इसकी कुल लंबाई है पाँच सौ बत्तीस किलोमीटर और राजस्थान में जो नर्मदा नहर परियोजना की लंबाई है चौहत्तर किलोमीटर है। इससे लाभान्वित क्षेत्र है गुड़ा मालानी, गुड़ा मलानी क्षेत्र बाड़मेर में है और सांचौर जालोर का है। दोस्तों, जो सरदार सरोवर बांध परियोजना है वो नर्मदा नदी पर है, यानी कि नर्मदा नदी पर कौन सी सरदार सरोवर परियोजना है जो कि कहाँ स्थित है? गुजरात में। ये राजस्थान में कहाँ कहाँ है? इसका जो सर्वाधिक लाभान्वित जिला है वो है बाड़मेर। बाड़मेर में कौन सा स्थान है? गुड़ा मलानी बाड़मेर। दोस्तों, इससे नहरें निकाली गई है, जैसे पानरिया लिफ्ट नहर, बादरिया लिफ्ट नहर जो कि कहाँ स्थित है? बाड़मेर में। सांचौर लिफ्ट नहर जालोर में है और सीलूग्राम जालोर में भी एक और, ठीक है। तो शुरुआत कब हुई थी दोस्तों? शुरुआत हुई थी इसकी 18 मार्च 2008 को, यानी कि नर्मदा नहर जो परियोजना है इसकी शुरुआत कब हुई थी? 18 मार्च 2008 को, ठीक है। और इस पे जो सरदार सरोवर बांध पर ये परियोजना बनाई गई, इससे कौन-कौन से जिले सम्मिलित हैं? राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र की संयुक्त परियोजना है। दोस्तों, ये राजस्थान में कहाँ से प्रवेश करती है? सीलूग्राम जालोर से। और कौन सा जिला कहाँ पे समाप्त होती है? गुड़ा मालानी बाड़मेर में, ठीक है। और इससे जो शाखाएं हैं वो पनरिया शाखा हो गई। मैं वापस इसको डिस्कस कर लेती हूँ पूरी तरीके से एक बार वापस, क्योंकि हमने एक बार तो देख लिया है, अब इसको तुरंत से जस्ट रिवाइज कर लेते हैं। नर्मदा नहर परियोजना है, इसमें पहली है, ये राजस्थान की पहली फव्वारा पद्धति है, बूंद बूंद सिंचाई पद्धति भी है, शुष्क पद्धति भी है, इजरायली पद्धति भी है, टपकन भी है और ट्रिपल आधारित पद्धति है दोस्तों। तो इसका कमांड क्षेत्र कितना है? दो पॉइंट छियालीस लाख हेक्टेयर है। ये बाड़मेर में और जालोर में स्थित है, ठीक है। ये जो सरदार सरोवर बांध परियोजना है, इसकी टोटल परियोजना है वो नर्मदा नदी पर है और ये नदी पर ही बनाई गई नर्मदा नहर परियोजना है। ये राजस्थान में सीलूग्राम जालोर से प्रवेश करती है और खत्म कहाँ होती है? गुड़ा मलानी बाड़मेर में। सबसे ज़्यादा लाभान्वित क्षेत्र है इसके सांचौर जालोर और गुड़ा मलानी बाड़मेर में। कुल लंबाई कितनी है नर्मदा नहर परियोजना की? 532 किलोमीटर। राजस्थान में लंबाई है चौहत्तर किलोमीटर, ठीक है। इससे जो लिफ्ट नहरें निकाली गई वो सांचौर लिफ्ट नहर कहाँ पे स्थित है? जालोर में। और दो लिफ्ट नहरें बाड़मेर में स्थित, जिसका नाम है पानरिया लिफ्ट नहर और भादरिया लिफ्ट नहर। दोस्तों इसकी शुरुआत हुई थी 18 मार्च 2008 को। यह सरदार सरोवर परियोजना या फिर नर्मदा नहर परियोजना किस किस की संयुक्त परियोजना है? ये राजस्थान की, गुजरात की, मध्य प्रदेश की, महाराष्ट्र की संयुक्त परियोजना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं बीसलपुर परियोजना। दोस्तों बीसलपुर जो परियोजना है ये बनास नदी पर स्थित है, यानी कौन सी नदी पर स्थित है? बनास नदी पर स्थित है। कहाँ पे? टोंक में। बीसलपुर बांध राजस्थान का सबसे प्राचीनतम बांध है, जिसका निर्माण अजमेर के चौहान शासक विग्रहराज चतुर्थ ने यानी कि बीसल देव ने करवाया था। यानी कि बीसलपुर जो बांध है इसका निर्माण किसने करवाया था? विग्रहराज चतुर्थ ने। कब करवाया था? कब करवाया था ये तो नहीं पता है, लेकिन अजमेर के चौहान शासक विग्रहराज चतुर्थ ने बीसल देव ने करवाया था। और ये बीसलपुर बांध राजस्थान का सबसे प्राचीन बांध है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ईसरदा जो बांध है वो सवाई माधोपुर में है, यानी कि जो बीसलपुर बांध है इसके पास में ईसरदा बांध और ये बनास नदी पर है। तो बीसलपुर बांध टोडराय सिंह टोंक में है और ईसरदा बांध सवाई माधोपुर पे है बनास नदी पर। टोंक की ये जो परि बीसलपुर परियोजना है इसका कमांड क्षेत्र है ग्यारह हजार हेक्टेयर। दोस्तों ये दस हजार हेक्टेयर से अधिक है, इसलिए ये बृहद श्रेणी की परियोजना में आ रही है। इसका कमांड क्षेत्र है ग्यारह हजार हेक्टेयर। ये बनास नदी जो है चंबल की सहायक नदी है और ये बनास नदी का उद्गम होता है खमनोर की पहाड़ी राजसमंद से और ये मिल कहाँ जाती है? त्रिवेणी संगम में चंबल नदी पर, ठीक है। दोस्तों इससे लाभान्वित जिले हैं, बीसलपुर परियोजना से लाभान्वित जिले हैं टोंक, अजमेर, भीलवाड़ा और जयपुर। और कमांड क्षेत्र है इसका इक्यासी हजार आठ सौ हेक्टेयर। दोस्तों वापस डिस्कस कर लेते हैं बीसलपुर परियोजना कहाँ है? ये बनास नदी पर स्थित है दोस्तों, बनास नदी पर स्थित है। कहाँ पे है? टोंक में। बीसलपुर बांध राजस्थान का सबसे प्राचीन बांध है। इसका निर्माण अजमेर के चौहान शासक विग्रहराज चतुर्थ ने बीसल देव ने करवाया था। दोस्तों जो ये चंबल नदी है उसकी सहायक है बनास नदी और बनास नदी पर बीसलपुर परियोजना है। बनास नदी का उद्गम कहाँ से होता है? खमनोर की पहाड़ी राजसमंद से और समाप्ति स्थल है जो त्रिवेणी संगम होता है चंबल बनास नदी का वहाँ पे, ठीक है। और बीसलपुर जो बांध है इस पर बनास नदी पर है, जिसे टोरडा रायसिंह टोंक में स्थित है, ठीक है। और जो ईसरदा बांध है बनास नदी पर, वो सवाई माधोपुर में, जिसका कमांड क्षेत्र है ग्यारह हज़ार हेक्टेयर। और जो बना बीसलपुर परियोजना है, इसका कमांड क्षेत्र है इक्यासी हज़ार आठ सौ हेक्टेयर। दोस्तों बीसलपुर परियोजना से लाभान्वित जिले हैं टोंक, अजमेर, भीलवाड़ा और जयपुर। चार जिले इससे लाभान्वित होते हैं, टोंक, अजमेर, भीलवाड़ा और जयपुर। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे देखते हैं ईसरदा परियोजना। जो ईसरदा परियोजना है ये बनास नदी पर है, सवाई माधोपुर में दोस्तों। उद्देश्य जयपुर टोंक के सीमावर्ती गांवों में पेयजल सिंचाई सुविधाएं उपलब्ध करवाना। दोस्तों ईसरदा परियोजना का उद्देश्य क्या है? जयपुर और टोंक के जो आसपास के गांव है ना, सीमा पे जो गांव है, उनको पेयजल व सिंचाई की सुविधा उपलब्ध करवाना। इससे लाभान्वित जिले कौन कौन से होंगे? जयपुर और टोंक। संबंधित जिले कौन कौन से हैं इससे? जयपुर, टोंक और सवाई माधोपुर। देखो ईसरदा जो बांध है हमारा कहाँ पे स्थित है? सवाई माधोपुर में। तो ईसरदा परियोजना भी वही होगी सवाई माधोपुर में। कौन सी नदी पर है ईसरदा बांध? बनास नदी पर, तो बनास नदी पर ही होएगा। अब इसका उद्देश्य क्या है कि भाई जयपुर टोंक के जो सीमा के गांव है ना, उनको पेयजल और सिंचाई की सुविधाएं उपलब्ध करवा देंगे। तो इससे लाभान्वित जिले कौन कौन से होंगे भाई? जब ईसरदा बांध है ये कहाँ कहाँ है? जयपुर और टोंक के सीमावर्ती गाँव को पेयजल और सिंचाई की उपलब्ध करवाएगा, तो ऑब्वियसली लाभान्वित जिले भी वही होंगे, तो जयपुर और टोंक हो गए। और संबंधित जिले कौन से है? जब ईसरदा बांध सवाई माधोपुर में है तो उसको भी जोड़ देते हैं, तो जयपुर, टोंक, सवाई माधोपुर तीनों इससे संबंधित जिले हो गए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं भीखाभाई सागवाड़ा परियोजना। दोस्तों भीखाभाई सागवाड़ा जो परियोजना है ये कहाँ स्थित है? माही नदी पर। कहाँ पे? डूंगरपुर क्षेत्र, डूंगरपुर में। और कमांड क्षेत्र कितना है इसका? इक्कीस हजार हेक्टेयर। ठीक है, जो माही नदी है वो कहाँ से कहाँ चलती है? डूंगरपुर में प्रवेश करती है, सॉरी बांसवाड़ा में प्रवेश करती है, खादू गांव बांसवाड़ा से। ठीक है, माही नदी कहाँ से प्रवेश करती है? खादू गांव बांसवाड़ा से। और डूंगरपुर में भीखाभाई सागवाड़ा को परियोजना है। ठीक है, ये भीखाभाई सागवाड़ा परियोजना कौन सी नदी पे? माही नदी पे। ठीक है, तो इससे लाभान्वित जिला कौन सा होगा? डूंगरपुर। दोस्तों तो वापस डिस्कस कर लेते हैं, ये हो गई है, इसको वापस डिस्कस करते हैं। ओके, तो भीखाभाई सागवाड़ा परियोजना कौन सी नदी पर स्थित है? माही नदी पे। इसका कमांड क्षेत्र कितना है? इक्कीस हजार हेक्टेयर। कहाँ की परियोजना है? डूंगरपुर की। माही नदी पर है, तो माही नदी राजस्थान में कहाँ से प्रवेश करती है? खादू गांव बांसवाड़ा से। ये बांसवाड़ा और डूंगरपुर की नदी है माही नदी। और जो भीखाभाई सागवाड़ा परियोजना है वो कहाँ स्थित है? डूंगरपुर में स्थित है। ठीक है, इससे लाभान्वित जिला कौन सा होगा? डूंगरपुर इससे लाभान्वित जिला है। आगे बढ़ते हैं, जवाई परियोजना देख लेते हैं दोस्तों। ठीक है, जो जवाई परियोजना है वो जवाई नदी पर लूनी नदी की सबसे सहायक लंबी लंबी सहायक नदी है दोस्तों। जो जवाई नदी है वो किसकी सहायक है? लूनी नदी की, और सबसे लंबी सहायक नदी है। जवाई बांध कहाँ पे है? सुमेरपुर पाली में। और पश्चिमी राजस्थान की सबसे बड़ी परियोजना कौन सी है? जवाई परियोजना। मारवाड़ का अमृत सरोवर भी इसे कहते हैं, जवाई बांध को मारवाड़ का अमृत सरोवर कहते हैं दोस्तों।
क्योंकि पस जो राजस्थान में पश्चिमी राजस्थान है वहाँ पर पानी इतना है नहीं, नदियाँ इतनी है नहीं, तो सबसे लंबी नदी कौन सी है जो सहायक नदी है वो कौन सी हो गई हमारी लूणी नदी, ठीक है। और लूणी नदी किसकी सहायक है? जवाई नदी की, सॉरी जवाई नदी की सहायक, जवाई नदी किसकी सहायक है? लूणी नदी की। जवाई बांध कहाँ स्थित है? सुमेरपुर पाली में। पश्चिमी राजस्थान की सबसे बड़ी परियोजना जवाई परियोजना, इसे मारवाड़ का अमृत सरोवर कहते हैं। किसको? जवाई बांध को मारवाड़ का अमृत सरोवर कहते हैं। इसका निर्माण कब हुआ? उन्नीस सौ छियालीस उन्नीस सौ छप्पन के मध्य जोधपुर शासक महाराजा उम्मेद सिंह ने इसका निर्माण करवाया था। किसका? जवाई बांध का। जवाई बांध का निर्माण किसने करवाया था? महाराजा उम्मेद सिंह ने। कब से कब? उन्नीस सौ छियालीस से उन्नीस सौ छप्पन में। दोस्तों जवाई परियोजना में पानी की आवक बनाए रखने हेतु उदयपुर में सही परियोजना का निर्माण किया गया है। यानी कि सही परियोजना का निर्माण किस लिए किया गया है? ताकि जो जवाई बांध है या जवाई परियोजना है उसमें पानी की आवक रहे, यानी कि पानी की आवक बनाए रखने के लिए उदयपुर में सही परियोजना का निर्माण किया गया है जाई जवाई परियोजना में। तो इससे संबंधित जिले कौन कौन से हैं दोस्तों? पाली जहाँ पर हमारा जवाई बांध है, जालोर इसका पड़ोसी, जोधपुर इसका पड़ोसी, उदयपुर, ठीक है। ये चारों हिस्से लाभान्वित जिले हैं। वापस देख लेते हैं एक बार, जवाई परियोजना कौन सी नदी पर स्थित है? जवाई नदी पे। जवाई नदी लूणी नदी की सबसे सहायक लंबी नदी है। ये जवाई बांध कहाँ स्थित है? सुमेरपुर पाली में। इसे पश्चिमी राजस्थान की सबसे बड़ी परियोजना कहते हैं। ये मारवाड़ का अमृत सरोवर कहलाती है। निर्माण कब हुआ? उन्नीस सौ छियालीस उन्नीस सौ छप्पन के मध्य जोधपुर शासक महाराजा उम्मेद सिंह ने इसका निर्माण करवाया। जवाई परियोजना में पानी की आवक बनाए रखने के लिए किसका, कौन सी परियोजना का निर्माण किया गया था? उदयपुर में सही परियोजना का निर्माण किया गया है। इससे संबंधित जिले कौन कौन से है? पाली हो गया एक तो, दूसरा जालोर हो गया, तीसरा बाड़मेर और चौथा उदयपुर। तो इसके बाद आगे बढ़ते हैं, परवन परियोजना देख लेते हैं। परवन परियोजना कहाँ स्थित है? परवन नदी पर। परवन नदी पर कौन सी परियोजना है? पर परवन परियोजना, ठीक है। और ये कहाँ स्थित है? झालावाड़ में। इससे लाभान्वित जिले कौन कौन से हैं? झालावाड़, कोटा बारा, कोटा बारा, झालावाड़, ये तीनों हिस्से लाभान्वित होते हैं। इसका कमांड क्षेत्र कितना है? एक लाख इकतीस हजार चार सौ हेक्टेयर। कितना? एक लाख इकतीस हजार चार सौ हेक्टेयर। दोस्तों नोट भी देख लेते हैं कि वर्तमान में परवन परियोजना राजस्थान की बहुउद्देशीय परियोजना है, क्योंकि यहाँ से उन्नीस बारह सौ गुणा सॉरी बारह सौ नब्बे मेगावाट जल विद्युत उत्पादन संयंत्र भी इस पर लगाया गया है। दोस्तों जो झालावाड़ में जो है, झालावाड़ में परिवहन परियोजना है, ये परवन नदी पर है, झालावाड़ में है। लाभान्वित जिले कौन से हैं? कोटा बोरा, झालावाड़। और इसका कमांड क्षेत्र कितना है? एक लाख इकतीस हज़ार चार सौ हेक्टेयर। तो ये बहुउद्देशीय परियोजना है। तो वर्तमान में परवन परियोजना राजस्थान की बहुउद्देशीय परियोजना है। यहाँ पर विद्युत भी उत्पादित किया गया है क्योंकि यहाँ पर संयंत्र लगाया गया है बारह सौ नब्बे मेगावाट का। दोस्तों आगे बढ़ते हैं यमुना लिंक नहर परियोजना। यमुना जो लिंक नहर परियोजना है ये गुड़गांव नहर भी कहते हैं इसे, ठीक है। और ये यमुना नदी पर स्थित है। दोस्तों इससे लाभान्वित क्षेत्र है भरतपुर की कामा डीग तहसील, यानी कि भरतपुर जिले की कामा और डीग तहसीलों को इससे लाभ होता है। और इसका कमांड क्षेत्र है छियालीस हजार हेक्टेयर। कितना है? छियालीस हजार हेक्टेयर। इसके बाद वापस डिस्कस कर लेते हैं यमुना लिंक नहर परियोजना को कहाँ स्थित है? ये यमुना नदी पर स्थित है, गुड़गांव नहर भी इसे कहते हैं। इसे लाभान्वित क्षेत्र है भरतपुर की कामा और डीग तहसील, कमांड क्षेत्र है छियालीस हजार हेक्टेयर। तो भरतपुर जो नहर परियोजना है वो अब डिस्कस करते हैं हम। ये यमुना नदी पर स्थित है। कहाँ, कौन सी नदी पर स्थित है? यमुना नदी पर। यमुना नदी पर यमुना लिंक नहर परियोजना भी है और भरतपुर नहर परियोजना भी है। कहाँ इस भरतपुर नहर परियोजना नाम से विदित हो रही है कि भाई भरतपुर में ही होगी, तो इसका कमांड क्षेत्र कितना है? ग्यारह हजार हेक्टेयर। निर्माण कब किया गया? उन्नीस सौ चौंसठ में। एक बार फिर से वापस डिस्कस कर लेते हैं। भरतपुर नहर परियोजना यमुना नदी पर स्थित है, भरतपुर की है, कमांड क्षेत्र ग्यारह हजार हेक्टेयर, निर्माण हुआ था उन्नीस सौ चौंसठ में। अब पूर्वी राजस्थान नहर देख, देख लेते हैं। ठीक है, पूर्वी राजस्थान नहर देख लेते हैं, ये इम्पोर्टेंट है, इसको अच्छे से याद रखना है हमें। तो पूर्वी राजस्थान जो नहर है इसे राष्ट्रीय नहर परियोजना का दर्जा देने की सिफारिश की गई है। ये कहाँ कहाँ स्थित है? काली सिंध प्लस पार्वती प्लस गंभीर नदी को जोड़कर इसका निर्माण किया है। पूर्वी राजस्थान नहर राजस्थान के पूर्वी इलाके में है तो इसको पूर्वी राजस्थान नहर कह दिया। ठीक है, तो काली सिंध पार्वती गंभीर को जोड़कर इसका निर्माण किया गया है। इसका निर्माण जल स्वावलंबन अभियान के तहत हुआ है। दोस्तों स्वावलंबन, जल स्वावलंबन जो योजना आई है उसके तहत इसका निर्माण किया गया पूर्वी राजस्थान नहर का। इससे जो लाभान्वित क्षेत्र है वो कौन कौन सा है? दक्षिण और दक्षिणी, दक्षिण पूर्वी राजस्थान। कौन सा क्षेत्र? दक्षिण और दक्षिणी पूर्वी राजस्थान, जिसमें राजस्थान के तेरह जिले आते हैं। कौन कौन से? जयपुर, अजमेर, टोंक, दौसा, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, कोटा बारा, झालावाड़ और बूंदी। दोस्तों हाड़ौतीपुर आ गया, कोटा बारा, बारा, झालावाड़ और बूंदी, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, डांग क्षेत्र आ गया, अलवर मेव प्रदेश आ गया, अलवर, भरतपुर, दौसा, टोंक, अजमेर, ये ढूंढाड़ आ गया। तो इसमें ढूंढाड़, मेवात, डांग और क्या नाम से हमारा हाड़ौती चारों प्रदेश आ रहे हैं। तो इसको तेरह जिलों को हमें हम, हमेशा याद रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट परियोजना है। वो इसको वापस डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि ये करंट से रिलेटेड है। ठीक है, तो राष्ट्रीय नहर परियोजना का दर्जा देने की सिफारिश किसके लिए की गई है? पूर्वी राजस्थान नहर को। ये कौन कौन सी नदियों को जोड़कर बनाई गई है? काली सिंध, पार्वती और गंभीरी नदी को, गंभीर नदी को। ठीक है, इसका निर्माण जल स्वावलंबन अभियान के तहत किया गया है। लाभान्वित क्षेत्र कौन सा है? दक्षिण और दक्षिण पूर्वी राजस्थान। इसमें तेरह जिले हैं। कौन कौन से? कोटा, बारा, झालावाड़ यानी कि पूरा हाड़ौती, अजमेर, जयपुर, टोंक, दौसा हमारा ढूंढाड़, अलवर, भरतपुर, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, डांग और मेव प्रदेश दोनों इसमें स्थित है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे हम बढ़ेंगे तो डिस्कस करेंगे मध्यम श्रेणी की सिंचाई परियोजनाएँ। आप कहो तो ये हम कल से डिस्कस कर सकते हैं, लेकिन मैं सोच रही हूँ आज ही डिस्कस कर लेते हैं जितना हो सकता है, ठीक है। तो आज डिस्कस कर रहे हैं हम, राज दोबारा डिस्कस कर लेते हैं राजस्थान की मध्यम श्रेणी की सिंचाई परियोजना। अब से पहले हम कौन सी पढ़ रहे थे? वृहद श्रेणी की सिंचाई परियोजनाएं। तो ठीक है, राजस्थान की मध्यम श्रेणी की जो सिंचाई परियोजना है वे परियोजना होती है जिनका कमांड क्षेत्र 2000 से 10,000 हेक्टेयर के मध्य व लागत 10 लाख से 5 करोड़ के मध्य होती है। क्या है मध्यम श्रेणी, क्या है वापस बोलती हूँ कि इसका कमांड क्षेत्र कितना है, 2000 से 10,000 हेक्टेयर के बीच का, यानी कि 2000 से 10,000 के बीच का जो क्षेत्र है इसके अंतर्गत आता है। किसके अंतर्गत? मध्यम श्रेणी के अंतर्गत। इसकी लागत कितनी है? 10 लाख से 5 करोड़ के मध्य है, यानी कि 10 लाख से 5 करोड़ के मध्य कितनी लागत हो गई हमारी, इसकी लागत हो गई, ठीक है। तो राजस्थान में जो कृषि क्षेत्र में सर्वाधिक योगदान कौन सी है? मध्यम श्रेणी का सबसे ज़्यादा सर्वाधिक योगदान है किसमें? कृषि क्षेत्र में। किसमें? कृषि क्षेत्र में सर्वाधिक योगदान है मध्य प्रदेश मध्यम श्रेणी सिंचाई परियोजना का। आर्थिक विकास में सर्वाधिक योगदान भी यही यही श्रेणी देती है, ठीक है। तो राजस्थान में तीन प्रकार के नदी तंत्र हैं, आंतरिक प्रवाह नदी तंत्र, अरब सागरीय नदी तंत्र और बंगाल खाड़ी नदी तंत्र। तो दोस्तों एक एक करके इससे मध्यम श्रेणी से संबंधित सिंचाई परियोजनाएं देखेंगे। पहले सबसे पहले देखेंगे हम आंतरिक प्रवाह तंत्र से संबंधित मध्यम श्रेणी की सिंचाई परियोजनाएं। तो यहाँ पे आंतरिक प्रवाह में जो हमारी आती है वो पहला आता है मोती झील बांध। ये कहाँ स्थित है? रूपारेल नदी पर, जो कहाँ है? भरतपुर में। इसे लाइफ लाइन ऑफ भरतपुर भी कहते हैं, यानी कि भरतपुर की जीवन रेखा। दोस्तों मोती झील बांध कहाँ स्थित है? रूपारेल नदी पर, भरतपुर में, ठीक है। इसको क्या कहते हैं? लाइफ लाइन ऑफ भरतपुर, यानी कि भरतपुर की जीवन रेखा। अब एक आंतरिक प्रभाव वाला देख लिया हमने, मध्यम श्रेणी में एक ही आती है मोती झील बांध। अब दूसरे देखते हैं अरब सागरीय नदी तंत्र से संबंधित मध्यम श्रेणी की जो परियोजनाएं हैं, ठीक है। तो दूसरे देखते हैं लूणी नदी तंत्र, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, लूणी नदी तंत्र में जो है हमारी वो है हेमावास बांध। कौन सी नदी पर है? मांडी नदी पर, हेमावास पाली में, ठीक है। ये बढ़ गया। बाकली बांध का है सुकनी नदी पर, बाकली जालोर में। ये दोनों लूणी नदी तंत्र से संबंधित परियोजनाएं हैं मध्यम श्रेणी की। वापस देख लो, हेमावास बांध मांडी नदी पर, हेमावास पाली में, बाकली बांध सुकड़ी नदी पर, बाकली जालोर में। अब दूसरी नदी है पश्चिमी बनास नदी तथा अरब सागर का जो दूसरा है वो पश्चिमी बनास नदी तंत्र, यानी कि मध्यम श्रेणी की इसमें है परियोजना पश्चिमी बनास परियोजना, जो कहाँ स्थित है? सिरोही में। यह मुख्य परियोजना है, पश्चिमी बनास नदी पर स्थित है दोस्तों, ठीक है। अब देख लेते हैं साबरमती नदी तंत्र। दोस्तों साबरमती जो नदी तंत्र है वो है सेई परियोजना। इस पर सेई परियोजना कहाँ स्थित है? सेई नदी पर, उदयपुर में। उद्देश्य क्या है? जवाई बांध परियोजना में पानी की आवक बनाए रखना। इससे पहले हमने डिस्कस किया क्या सेई परियोजना किस लिए बनाई गई? भी जवाई परियोजना में पानी की आवक बनाए रखे। और कहाँ स्थित है ये? सई नदी पर उदयपुर में, ठीक है। दूसरी कौन सी है? मानसी वाकल परियोजना। जो मानसी वाकल परियोजना है ये मानसी नदी पर है उदयपुर में, ठीक है। उदयपुर में कौन सी है? उदयपुर में दो हो गई, सई परियोजना और दूसरी मानसी वाकल। मानसी वाकल परियोजना मानसी नदी पर, सई परियोजना सई नदी पर, दोनों उदयपुर में स्थित है। देवास परियोजना है इसके साथ मोहनलाल सुखाड़िया जल अपवर्तन परियोजना भी है, उदयपुर की झीलों का जल भरण यानी कि पर्यटन विकास को बढ़ावा मिले दोस्तों, इसके उद्देश्य ये है। तो देवास परियोजना देख लेते हैं इससे related, Dewas phase one, Dewas second, Dewas phase third, जो देवास फेज फोर। तो देवास जो फर्स्ट है उसमें मानसी वोकल परियोजना का निर्माण किया गया। देवास सेकंड में जल सुरंग 11.5 किलोमीटर की बनाई गई जो आकोदड़ा बांध में है, मोदड़ा बांध भी इस पे ही बनाए गए हैं, ठीक है। चौथा नंबर पे है माही नदी तंत्र। अरब सागर में चौथा हो गया माही नदी तंत्र। इस पे दो परियोजना है, सोम कागदर परियोजना सोम नदी पर स्थित है उदयपुर में, और सोम कमलांबा परियोजना है सोम नदी पर डूंगरपुर में। दोस्तों वापस देख लो, सोम कागदर परियोजना सोम कमलांबा कहाँ पे है? दोनों, एक तो सोम नदी पर है जो उदयपुर में है, दूसरा भी सोम नदी पर ही है वो डूंगरपुर में है, ठीक है। अब बंगाल नदी खाड़ी तंत्र मध्यम श्रेणी का, अब से पहले हमने देख लिया अंतरिम प्रवाह, फिर दूसरे नंबर पे हम देखा अरब सागर, अब तीसरे नंबर पे हम देख रहे हैं बंगाल खाड़ी नदी तंत्र से संबंधित मध्यम श्रेणी की सिंचाई परियोजना है। तो सबसे पहले बंगाल की खाड़ी में आने वाली एक बाणगंगा नदी तंत्र को देख लेते हैं। इस पर अजान बांध बनाया गया है जो मध्यम श्रेणी की सिंचाई परियोजना में आता है, ठीक है। ये बाणगंगा और गंभीर नदी पर स्थित है, कहाँ पे है? भरतपुर में। केवलादेव घना पक्षी विहार में जलापूर्ति कौन सा बांध करता है? अजान बांध। ये इंपॉर्टेंट लाइन है, इसको अंडरलाइन कर लो कि केवलादेव घना पक्षी विहार में जलापूर्ति कौन करता है? अजान बांध। कहाँ स्थित है? बाणगंगा और गंभीर नदी पर भरतपुर में, ठीक है। अब बनास नदी तंत्र देख लेते हैं। दूसरा है बनास नदी तंत्र। बनास नदी नंद संबंध परियोजना कौन सी नदी पर है? बनास नदी पर। कहाँ स्थित है? राजसमंद में। प्रमुख पेयजल परियोजना है ये राजसमंद की। दूसरा है मेजा परियोजना या मेजा बांध कौन सी नदी पर स्थित है? कोठारी नदी पर। कहाँ पे? भीलवाड़ा में। जो तीसरी है नारायण सागर परियोजना, ये कौन सी नदी पर है? खारी नदी पर। कहाँ स्थित है? अजमेर में। यह प्रमुख पेयजल परियोजना है कहाँ की? अजमेर की। चौथा है अडवान बांध, ये मानसी नदी पर है भीलवाड़ा में। और जो पांचवी है मोरेल बांध, ये मोरेल नदी पर सवाई माधोपुर में। एक बार वापस देख लेते हैं बनास नदी तंत्र को, मैं कलर चेंज कर लेती हूँ, ठीक है। नंदसमंद परियोजना बनास नदी पर राजसमंद में, यह प्रमुख जल पेयजल परियोजना है कहाँ की? राजसमंद की। दूसरे नंबर पर मेजा बांध या मेजा परियोजना, ये कोठारी नदी पर है भीलवाड़ा में। तीसरी है नारायण सागर परियोजना, खारी नदी पर है अजमेर में, यह प्रमुख पेयजल परियोजना है अजमेर की, ठीक है। चौथा है अडवान बांध, ये मानसी नदी पर है भीलवाड़ा में। पांचवी है मोरेल बांध, मोरेल नदी पर सवाई माधोपुर में। अब देख लेते हैं तीसरी चंबल नदी तंत्र। दोस्तों चंबल नदी तंत्र को डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। इस पर बैतली परियोजना है, बैतली नदी यानी कि बारह में है, ठीक है, लियासी परियोजना है लियासी नदी बारह पे, विलास परियोजना है विलास नदी बारह में, यानी कि तीन तो बारह की परियोजनाएं हो गई, बैतली, लियासी और विलास। कौन कौन सी इनकी नदी है? बैतली नदी, लियासी नदी और विलास, और ये तीनों कहाँ है? बारह में। ठीक है, चौथी है पीपलाद परियोजना, वो कहाँ स्थित है? झालावाड़ में, यानी कि चंबल नदी तंत्र की जो पीपलाद परियोजना है वो सिर्फ पीपलाद नदी पर है और झालावाड़ में ही है। तकली परियोजना है तकली नदी पर कोटा में स्थित है। चाकण परियोजना है जो हमारी चाकण नदी पर है, बूंदी में है। औराई परियोजना है औराई नदी पर चित्तौड़गढ़ में स्थित है। सावन भादो परियोजना सावन भादो नदी पर है कोटा में। दोस्तों ये ये सारी की सारी इंपॉर्टेंट है, आर्थिक समीक्षा में भी इनका नाम लिया हुआ है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। एक बार वापस देख लेते हैं। बैतली परियोजना बैतली नदी पर बारह में, ल्यासी परियोजना ल्यासी नदी पर बारह में, विलास परियोजना विलास नदी पर बारह में, पीपलाद परियोजना पीपलाद नदी पर झालावाड़ में, तकली परियोजना तकली नदी पर कोटा में, चाकण परियोजना चाकण नदी बूंदी पर, औराई परियोजना औराई नदी चित्तौड़गढ़ में, सावन भादो परियोजना सावन भादो कोटा में। दोस्तों आगे बढ़ते हैं, हरिश्चंद्र सागर परियोजना देख लेते हैं। हरिश्चंद्र सागर परियोजना कहाँ स्थित है? काली नदी, काली सिंध नदी पर कोटा में है और ये कोटा झालावाड़ की संयुक्त परियोजना है। हरिश्चंद्र सागर परियोजना ये नई है, याद रखना। तो भीम सागर परियोजना भी देख लेते हैं, ये परवन नदी पर है झालावाड़ में। गागरिन परियोजना भी है झालावाड़ में, काली सिंध व आहू नदी पर। गरदड़ा परियोजना है मांगली डूंगरपुर गणेशी नदी पर बूंदी में। दोस्तों जो ज़्यादा ज़्यादा ज़्यादातर नदी परियोजनाएं कहाँ स्थित होगी? हमारे हाड़ौती प्रदेश में, क्योंकि यहाँ पर बारिश ज़्यादा होती है तो नदियाँ भी इधर ही ज़्यादा है। ठीक है, तो देख लो अभी वापस देख लेते हैं। हाँ, जो हमारे इधर है बूंदी, कोटा, झालावाड़, कोटा इनमें है ना। ठीक है, तो हरिश्चंद्र सागर परियोजना है काली सिंध नदी पर कोटा में, कोटा व झालावाड़ की संयुक्त परियोजना है। परवन नदी पर झालावाड़ में भीम सागर परियोजना है। काली सिंध आहू नदी की जो झालावाड़ में है वो गागरीन परियोजना है। गरदड़ा परियोजना मांगली डूंगरी गणेशी नदी बूंदी में है। अन्य मध्यम श्रेणी की जो परियोजनाएं हैं उनको भी देख लेते हैं। माधो सागर बांध ये दौसा में है, टोडी सागर बांध टोंक में है, बंद बारेठा कुकुंद नदी भरतपुर में है। माधो सागर दौसा, कोटड़ी टो, टोडी सागर टोंक, बंद बारेठा कुकुंद नदी पर भरतपुर। ठीक है, अब इसके बाद आ जाती है हमारी थर्ड लास्ट राजस्थान की लघु श्रेणी की परियोजनाएं। कौन सी? राजस्थान की लघु श्रेणी की परियोजनाएं। वे परियोजना जिनका कमांड क्षेत्र 2000 हेक्टेयर से कम तथा लागत 10 लाख रुपए से कम होती है। दोस्तों देखो, वे परियोजना जिसका कमांड क्षेत्र मात्र 2000 से भी कम होगा और लागत कितनी 10 लाख रुपए से भी कम लगेगी, वो हमारी लघु श्रेणी की परियोजनाएं हो गई। इनमें आ जाती है हमारी ये, ठीक है, ये 10 है। तो बावरिया बांध कहाँ है? अलवर में। खो बांध है करौली में, आकोली बांध है जालोर में, बंद बारिश बांदी सेंदड़ा है जालोर में, सरदार समंदर पाली में, सम सरोवर है अलवर में, हड़मातिया बांध है सिरोही में, वासा बांध है सिरोही में, भीमनी बांध है झालावाड़ में और खो बांध है झालावाड़ में। दोस्तों लघु श्रेणी की जो ये परियोजना है, इनको सिर्फ याद करने के अलावा हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। तो देख लेते हैं जालौर में हमारी कितनी है। जालौर में हमारी दो है। दो कौन कौन सी? आकोली बांध और बांदी सेंदड़ा बांध। कौन कौन सी है? आकोली बांध और बांदी सेंदड़ा बांध जालौर में। ये बांदी सेंदड़ा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ चुकी है और पूछी भी जाती है, ठीक है। फिर इसके बाद हम देख लेते हैं जो हमारी सिरोही, सिरोही में स्थित है। सिरोही में हमारी दो है, हड़मातिया बांध और वासा बांध। कौन कौन सी? हड़मातिया बांध जो कि सिरोही में है, वासा बांध सिरोही में स्थित है। अब झालावाड़ की देख लेते हैं हम, झालावाड़ की देख लेते हैं। झालावाड़ में भीमनी बांध और झालावाड़ में ये खो बांध, भीमनी बांध और खो बांध झालावाड़ की ये हो गई, ठीक है। अब अकेली अकेली देख लेते हैं। पाली और जो करौली में अकेली अकेली स्थित है वो हो गई हमारी पाली वाली। एक तो पाली वाली हो गई सरदार समंद बांध। कौन सी? सरदार समंद बांध। लेकिन अलवर में दो है, अलवर की दो देख लो आप, अलवर की दो देख लेते हैं। एक तो बावरिया बांध अलवर में, कौन सी? बावरिया बांध अलवर में, और एक अलवर में है समर सरोवर बांध। कौन कौन सी? समर सरोवर अलवर में और बावरिया बांध अलवर में, ठीक है। अब बची एक और करौली में, एक और करौली में कौन सी बच गई हमारी, ठीक है, और करौली में बच गई हमारी खो बांध करौली वाली, ठीक, खो बांध करौली वाली। तो इस प्रकार से दस हो गई। दो कहाँ है हमारी? दो है हमारी झालावाड़ में, दो हमारी सिरोही में, दो हमारी जालौर में, दो अलवर में और ए, एक पाली में और एक करौली में। तो ऐसे करके हम इसको याद कर सकते हैं। इसी के साथ हमारी सिंचाई परियोजनाएं समाप्त होती है। प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब। आगे हम नया टॉपिक शुरू करेंगे।